हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Drishti PCS की इस नई वीडियो में। मैं हूं सलमान और आज हम इस वीडियो के माध्यम से बीते हफ्ते उन तमाम खबरों के आधार पर बनाए हुए सवालों के ऊपर चर्चा करेंगे जो कि खबरों में बनी रही हैं। यानी कि ये वो खबर है जिससे कि समसामयिकी से जुड़े हुए सवालों को पूछे जाने की प्रबल संभावना बनती है। तो आइए समय न गंवाते हुए एपिसोड की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि वो कौन से सवाल हैं जो आप सभी के लिए इस एपिसोड में फ्रेम किए गए हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले सवाल से, और सवाल है, तस्मान सागर निम्नलिखित में से किन देशों को अलग करता है? विकल्प की अगर बात करें तो Australia New Zealand, Australia Indonesia, Malaysia Indonesia या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो अगर आप लोग हाल फिलहाल की खबरों से अगर परिचित हो तो आपको ज्ञात होगा कि हाल ही में न्यूजीलैंड में निर्वाचन कराए गए थे और वहां के नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने शुभकामनाएं भी दी हैं, बधाई भी दी है। तो इसकी वजह से इस सवाल को आज इस एपिसोड में शामिल किया गया है। अब तस्मान सागर की अगर बात करें तो तस्मान सागर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को अलग करता है। न्यूजीलैंड जो है ऑस्ट्रेलिया के समीप स्थित एक देश है जो मुख्य रूप से दो द्वीपों से मिलकर के बना है, उत्तरी और दक्षिणी। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा, यानी कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। अगर आप यहां पर मानचित्र के माध्यम से देखिए, ये ऑस्ट्रेलिया रहा, ये न्यूजीलैंड रहा। अब यहां पर आप देखिए तस्मान सागर की स्थिति यहां पर है। अब न्यूजीलैंड को भी आप देखिए तो ये एक उत्तरी और ये एक दक्षिणी दो द्वीपों से मिलकर के बना है और कुक जल संधि इन दोनों द्वीपों को विभाजित करती है। तो न्यूजीलैंड के बारे में भी अगर हम देखें तो इन दो द्वीपों को विभाजित करने वाली कौन सी जल संधि है, तो वो हो जाएगी कुक जल संधि। इस बात का भी ध्यान आपको रखना है। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा, यानी कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की बात करें तो यह प्रशांत महासागर में ऑस्ट्रेलिया के समीप स्थित एक देश है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर चार राज्यों को कवर करता है। विश्व बैंक इसका प्रमुख फंडिंग भागीदार है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, ये आपको इन चारों विकल्प को ध्यान में रखते हुए चुनाव करना है। तो अगर हम बात करें डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर की, तो ये चार राज्यों को कवर नहीं करता, बल्कि यह छह राज्यों को कवर करता है। ये पंजाब के लुधियाना से शुरू होता है और पश्चिम बंगाल तक जाता है। इस दौरान यह छह राज्यों को कवर करता है और यह विश्व बैंक के द्वारा ही वित्त पोषित एक परियोजना है। तो देखते हैं कि वो कौन-कौन से राज्य हैं जहां पर यह होकर के गुजरता है। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल। तो शुरू कहां से होता है? पंजाब के लुधियाना से और पश्चिम बंगाल के दनकुनी में यह समाप्त होता है। तो दरअसल अभी हाल ही में dedicated freight corridor corporation of India के प्रबंध निदेशक जी ने यह जानकारी दी है कि विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित तेरह सौ सैंतीस किलोमीटर लंबे ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का निर्माण कार्य पूरा हो गया है और यह जो कॉरिडोर है यह एक उच्च गति और एक उच्च क्षमता वाला माल ढुलाई को समर्पित रेलवे कॉरिडोर है। तो यहां पर आप देखें प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा बी वाला हो जाएगा, क्योंकि विश्व बैंक इसका प्रमुख फंडिंग भागीदार है, यही सही है। यहां पर चार राज्य नहीं दिया, चार राज्य नहीं दिया होता, बल्कि इसकी जगह पे अगर छह राज्य दिया होता तो ये कथन भी सही हो जाता, लेकिन यहां पर छह न देकर के बल्कि चार राज्य ही दिया है, तो इसलिए ये कथन गलत है। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। खाद्य और कृषि संगठन यानी एफएओ संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख संगठनों में से एक है। इसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में स्थित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है ये आपको बताना है इन विकल्पों को देखते हुए। तो अगर हम एफएओ की बात करें तो दरअसल अभी हाल में 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है और यह जो तिथि है वर्ष 1945 में कृषि और खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना दिवस को भी इंगित करता है। यह संयुक्त राष्ट्र के एक प्रमुख संगठनों में से एक है, साथ ही साथ विश्व के एक प्रमुख संगठनों में से भी एक है। 16 अक्टूबर की बात करें जिस दिन विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है, तो इसके पीछे जो मुख्य उद्देश्य है स्वस्थ आहार और स्वस्थ शरीर के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाना है। और इसका जो मुख्यालय है फ्रांस के पेरिस में स्थित नहीं है। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा केवल एक, यानी कि पहला कथन सही है, इसलिए विकल्प ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा कथन जो है गलत है, क्योंकि इसकी अगर हम बात करें इसका मुख्यालय जो है यह इटली के रोम में स्थित है। तो 16 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। यह जो है मुख्य रूप से एक वैश्विक और संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख संगठनों में से भी एक है और 16 अक्टूबर को ही विश्व खाद्य दिवस भी मनाया जाता है। तो इस तिथि को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, क्योंकि सीधे सीधे पूछ लिया जाता है कि विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है। चार तिथियां दी हुई होंगी और आपको सही तिथि का चयन करना होगा। तो ध्यान रखिएगा कि 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है और इसी दिन जो है खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना भी हुई थी वर्ष 1945 में। तो प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा विकल्प ए।
अगला प्रश्न है, सागर कवच का संबंध है स्टील्थ फ्रिगेट, तटीय सुरक्षा अभ्यास, फिलिस्तीनी बचाव अभियान या फिर स्वदेशी पनडुब्बी। तो अभी हाल ही में भारत के आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी में तटीय सुरक्षा अभ्यास का आयोजन किया गया था। सागर कवच जो है तटीय सुरक्षा अभ्यास से संबंधित है और इसका आयोजन इसलिए किया गया था कि जो समुद्री खतरे हैं उनसे निपटने के लिए जो भारतीय तटीय सुरक्षा तंत्र है वह कितना प्रभावशाली है और उसकी स्थिति कितनी सुदृढ़ है, इसका आकलन करने के लिए इसका आयोजन किया गया था। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी हो जाएगा। कहां पर भारतीय नौसेना ने आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी में एक तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच का आयोजन किया था। तो ये क्या है? एक तटीय सुरक्षा अभ्यास है। अगला प्रश्न देखते हैं, नेक्स्ट कार 19 का संबंध है सेल थेरेपी, कार्गो वाहक विमान, ईवी संचालित कार या फिर कंप्यूटर वायरस। तो नेक्स्ट कार 19 की बात करें तो ये भारत में स्वदेशी रूप से विकसित एक सेल थेरेपी से संबंधित रखने वाली तकनीक है। इसके अंतर्गत अगर बात करें तो अभी हाल ही में भारतीय दवा नियामक केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने भारत की पहली मानवकृत कार टी थेरेपी जिसे नेक्स्ट कार 19 कहते हैं, इसकी मंजूरी दी है और इसका जो विकास किया गया है ये आईआईटी बॉम्बे के इंक्यूबेटेड कंपनी इम्यूनो एक्ट के द्वारा किया गया है और यह एक स्वदेशी रूप से विकसित CD19 लक्षित कार टी सेल थेरेपी है। इस थेरेपी की अगर बात करें तो भारत के संदर्भ में रिलैप्स्ड या रिफ्रैक्टरी बी सेल लिम्फोमा और ल्यूकेमिया के इलाज के लिए इसका विकास किया गया है। इसका डिजाइनिंग इसी के इलाज के लिए की गई है। यह अपनी तरह का एक पहला भारत में निर्मित उत्पाद है जो उन्नत सेल जीन थेरेपी के अंतर्गत एक प्रमुख प्रगति के रूप में देखा जा रहा है। तो यह जो तकनीक है कार टी सेल थेरेपी से संबंधित है। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का 141वां सत्र कहां आयोजित किया गया? बेंगलुरु, मुंबई, दुबई या फिर न्यूयॉर्क? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का 141वें सत्र का आयोजन भारत में मुंबई में किया गया था और इसके अंतर्गत एक निर्णय लिया गया कि जो आगामी ओलंपिक होगा यानी कि वर्ष 2028 में जो आयोजन होगा उसमें क्रिकेट को भी एक खेल के रूप में शामिल किया जाएगा और यह 40 वर्षों के अंतराल के बाद दूसरा मौका था जब अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की मेजबानी भारत के द्वारा की गई थी। वहीं छियासीवां सत्र जो उन्नीस सौ तिरासी में आयोजित किया गया था, भारत में आयोजित किया गया था, कहां पर? नई दिल्ली में। तो यानी कि यह पहला मौका था जब भारत में इस इस तरह के सत्र का आयोजन किया गया था और अब जो है, जो कि मुंबई में ओलंपिक समिति के सत्र का आयोजन किया गया, यह दूसरा मौका है। और इसका आयोजन कहां पर किया गया था? मुंबई में किया गया था। और इसमें एक महत्वपूर्ण निर्णय भी लिया गया कि वर्ष 2028 में जो ओलंपिक आयोजित किया जाएगा उसमें क्रिकेट को भी एक खेल के रूप में शामिल किया जाएगा। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक सूचना है और सूचना यह है कि दृष्टि संस्थान की ओर से प्रीलिम्स और मेंस के लिए यूपीएससी के द्वारा कंडक्ट कराई जाने वाली जो परीक्षा है, खासकर आईएएस की अगर हम बात करें उसमें बहुत सारी पोस्टें होती हैं, लेकिन यूपीएससी के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो प्रीलिम्स और मेंस की जो कक्षाएं हैं उनके लिए फाउंडेशन बैच जो है दृष्टि संस्थान की ओर से इसकी विभिन्न शाखाओं पर इसकी शुरुआत की जा रही है। दिल्ली में अगर बात करें तो दिल्ली और करोलबाग में इसकी शुरुआत 31 अक्टूबर को की जाएगी। वहीं मुखर्जी नगर शाखा में भी 31 अक्टूबर को फाउंडेशन बैच की शुरुआत की जा रही है। प्रयागराज में भी, जयपुर शाखा में 26 अक्टूबर और लखनऊ में अभी एडमिशन की शुरुआत हो चुकी है। अभी यहाँ पर डेट फिक्स नहीं हुई, तो आप जहां भी चाहें, आप जहां भी रह रहे हो, अगर दृष्टि संस्थान के साथ जुड़ना चाहते हैं, दृष्टि संस्थान के द्वारा जो अन्य कोर्सेज हैं या जो मुख्य बैच स्टार्ट हो रहा है फाउंडेशन, इसमें जुड़ करके आप अपनी तैयारी को और भी बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं और परीक्षा में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो आप अगर इन जगहों में से कहीं पर भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो दिए हुए संपर्क नंबर पर कॉल करके अपनी सीट सुनिश्चित करा सकते हैं। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जेरिको मिसाइल सिस्टम फ्रांस का बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रम है। इसकी शुरुआत 1960 के दशक में हुई थी। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? इन चारों कूटों का प्रयोग करते हुए आपको सही उत्तर का चुनाव करना है। तो जेरिको मिसाइल सिस्टम की अगर बात करें तो आप सभी को पता है कि हाल फिलहाल में जो हमास के द्वारा इजराइल पर अटैक किया गया था तो उसकी वजह से एक तरह से युद्ध की स्थिति देखने को मिल रही है। तो इसी परिप्रेक्ष्य में इजराइल के एक प्रमुख नेता के द्वारा प्रलय के दिन, जिसे डूम्ड डे भी कहा जाता है, के हथियार के इस्तेमाल का आह्वान किया था, जिसकी वजह से जो पश्चिम एशिया वाला क्षेत्र है यहाँ पर परमाणु हथियारों खासकर जेरिको मिसाइल प्रणाली पर ध्यान केंद्रित करना पड़ रहा है। और इसके अंतर्गत बात करें तो जो जेरिको है यह इसराइल का मूल बैलिस्टिक मिसाइल है, ना कि फ्रांस का। हालांकि यह कार्यक्रम शुरू में फ्रांसीसी एरोस्पेस कंपनी डसाल्ट के साथ एक सहयोग के रूप में किया जाना था, लेकिन फ्रांस के द्वारा पीछे हट जाने पर इसका संचालन जो है वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में, जब आप देखें कि फ्रांस पीछे हट जाता है तो इसराइल ने अपनी मिसाइल प्रणाली विकसित कर ली। इसकी शुरुआत 1960 के दशक में हुई थी और इसका नाम वेस्ट बैंक में स्थित बाइबिल शहर के नाम पर रखा गया था। तो आप यहां पर अगर देखें दोनों कथनों की, तो शुरुआत 1960 के दशक में हुई थी और ये फ्रांस का बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रम ना होकर के बल्कि इजराइल का बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रम है। तो यहां पर आप देखें तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी हो जाएगा, यानी कि केवल दो कथन सही है। अगला सवाल है, कांवर अथवा कांवर झील किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, अरुणाचल प्रदेश या फिर बिहार। तो कांवर अथवा कांवर झील की अगर बात करें तो ये बिहार के बेगूसराय में स्थित एकमात्र रामसर साइट है। कहां पर एकमात्र रामसर साइट है? बिहार राज्य में। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प डी हो जाएगा। और इस झील में अभी हाल फिलहाल में एक रिपोर्ट के मुताबिक जो यहाँ का जल स्तर है उसमें काफी कमी देखने को मिली है, जिसकी वजह से इस झील में जो भी जैव विविधताएं हैं उनमें भी कमी देखने को मिली है। और चूंकि यह एक रामसर साइट स्थल है तो इसलिए भी कंसर्न बनता है, जिसकी वजह से ये सवाल इस एपिसोड में शामिल किया गया है। यह एक ऑक्सबो लेक भी है। बिहार की एकमात्र रामसर साइट एवं एशिया की सबसे बड़ी ऑक्सबो लेक, ऑक्सबो झील एशिया की सबसे बड़ी झील है और यहाँ पर जलस्तर में कमी देखने को मिली है। यह कहाँ पर है? बिहार के बेगूसराय जिले में स्थित है और यह गंगा की सहायक नदी गंडक के घुमावदार होने के कारण निर्मित हुई है। इसे वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत एक अधिसूचित क्षेत्र भी घोषित किया गया है एवं वर्ष 2020 में रामसर साइट घोषित किया गया था, जिससे रामसर कन्वेंशन में शामिल होने वाली बिहार की पहली आर्द्रभूमि बन गई है। तो काफी महत्वपूर्ण है ये झील। इससे जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में आप सभी को यहाँ पर बताया गया है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो इस तरह से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प डी हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। आईयूसीएन द्वारा सारस क्रेन को निम्नलिखित में से किस श्रेणी के अंतर्गत सूचीबद्ध किया गया है? विकल्प है वल्नरेबल, इंडेंजर्ड, नियर थ्रेटेंड या क्रिटिकली इंडेंजर्ड। सारस के बारे में अगर हम बातचीत करें तो यह उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है और इसकी आईयूसीएन स्थिति जो है वल्नरेबल है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा, यानी कि वल्नरेबल। आइए इससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण बातों को भी देख लेते हैं। दरअसल अभी हाल ही में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी एनजीटी के द्वारा धनौरी वेटलैंड के रामसर साइट टैग की स्थिति के बारे में उत्तर प्रदेश सरकार को सूचना देने के लिए चार सप्ताह का समय दिया गया है। धनौरी वेटलैंड्स उत्तर प्रदेश में दनकौर में इस पास स्थित धनौरी गांव में एक बर्ड वॉचिंग साइट है और यह एक प्राकृतिक आर्द्र भूमि भी है जहां पर 150 से अधिक सारस क्रेन सहित 217 से अधिक पक्षी प्रजातियों की मेजबानी की जाती है। तो यहां से आप देखिए प्रश्न का सही उत्तर वल्नरेबल हो जाएगा, यानी विकल्प ए वाला इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तिलापिया पार्वोवायरस एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस है। यह पहली बार 2019 में चीन में रिपोर्ट किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, कूट का प्रयोग करते हुए आपका सही उत्तर का चुनाव करना है। तो तिलापिया पार्वो वायरस की अगर बात करें तो दरअसल अभी हाल ही में तमिलनाडु के रानीपेट जिले में वहां के तालाबों में पाई जाने वाली तिलापिया मछली में एक वायरस का प्रभाव देखने को मिला है और यह वायरस, इसका जो नाम है तिलापिया पार्वो वायरस है और यह एक छोटा अविकसित सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस है। तो पहला कथन गलत हो जाता है क्योंकि यहां पर डबल स्ट्रैंडेड दे रखा है। एक छोटा अविकसित सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस है जो कि तिलापिया मछलियों को प्रभावित कर रहा है। पहली बार जो इसकी रिपोर्टिंग की गई थी वर्ष 2019 में चाइना में की गई थी, यानी चीन में। इसके बाद थाईलैंड में इसकी रिपोर्ट प्राप्त हुई थी, यानी कि वहां के मछलियों में भी इसका प्रभाव देखने को मिला था और अभी भारत में भी इसका प्रभाव देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देखें तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है, दूसरा सही है, इसलिए प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी हो जाएगा। तो भारत में पहली बार तमिलनाडु के रानीपेट जिले के तालाबों में तिलापिया मछली को प्रभावित करने वाले तिलापिया पार्वो वायरस टीपीवी की घटना सामने आई है। यह एक छोटा विकसित सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस है। पहली बार 2019 में चीन में, इसके बाद 2021 में थाईलैंड में रिपोर्ट किया गया था। तिलापिया अफ्रीका की मूल निवासी मीठे पानी की मछली की प्रजाति है। भारत में जिन मछलियों में इस वायरस का प्रभाव देखने को मिल रहा है तो दरअसल वो मछलियां जो है अफ्रीका की मूल निवासी है, यानी कि यह स्पीसीज जो है अफ्रीका की मूल है और वहां के मीठे पानी में पाई जाने वाली प्रजाति है। अगला प्रश्न देखते हैं, सेतु बंधन योजना किस मंत्रालय की एक पहल है? पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय, बंदरगाह जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय। तो सेतु बंधन परियोजना, जैसा कि नाम से ही आप देख सकते हैं कि सेतु यानी पुल निर्माण से संबंधित यह एक योजना है जो कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है। इसके अंतर्गत मुख्य रूप से अगर बात करें तो अंतरराज्य कनेक्टिविटी की सुविधा बढ़ाना भी इसके अंतर्गत इसका प्रमुख मकसद है। और दरअसल अभी हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में सेतु बंधन योजना के तहत कई पुल परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। इसके उद्देश्य की बात करें तो राज्यों की सड़कों पर रेल ओवरब्रिज, रेल अंडरब्रिज, इसके अलावा अन्य पुलों के निर्माण कार्य को सुविधाजनक बनाना है। अंतर्राज्य कनेक्टिविटी में सुधार करने के लिए भी इस योजना को प्रस्तुत किया गया है, खासकर सीमा पर स्थित ग्रामीण इलाकों में जहां सड़कों पर अपेक्षित ध्यान नहीं दिया जाता है, वहां के लिए यह योजना शुरू की गई है। हालांकि ये अन्य जगहों के लिए भी, लेकिन जो इसका पूरा ध्यान केंद्रित है मुख्य रूप से जो सीमा पार स्थित ग्रामीण इलाके हैं वहां के सड़कों पर सेतुओं का निर्माण करना है मुख्य रूप से ध्यान में रख करके इस योजना की शुरुआत केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा की गई है। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आमूर फाल्कन की आईयूसीएन स्थिति क्या है? Threatened, least concern, vulnerable, critically endangered. तो प्रश्न का जो सही उत्तर है विकल्प बी है, यानी कि लीस्ट कंसर्न। इसे आईयूसीएन के द्वारा जो रेड डाटा लिस्ट बुक है उसमें लीस्ट कंसर्न की श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है। अगर आमूर फाल्कन की बात करें तो दुनिया के सबसे लंबे समय तक यात्रा करने वाले शिकारी पक्षी सर्दियों की शुरुआत के साथ अपनी यात्रा शुरू कर देते हैं। इन्हें अपना नाम आमूर नदी से मिला है और यह नदी जो है रूस और चीन के बीच सीमा बनाती है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि सवाल आमूर नदी से भी पूछा जा सकता है। अब यहाँ पर भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर देखें तो नागालैंड में एक झील है जिसे डोयांग झील कहते हैं। इसे विश्व की फाल्कन राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? वो इसलिए कि आमूर बाजों के लिए उनके प्रजनन स्थलों से गर्म दक्षिण अफ्रीका की ओर वार्षिक प्रवास के दौरान एक पड़ाव के रूप में इस झील को देखा जाता है, इसलिए इसे विश्व की फाल्कन झील के रूप में भी, फाल्कन राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। और आईयूसीएन की जो इसकी लिस्ट है, रेड सूची यानी रेड डाटा लिस्ट या लाल सूची हिंदी में कहें तो उसमें इसे सबसे कम चिंता का विषय के अंतर्गत सूचीबद्ध किया गया है, यानी कि लीस्ट कंसर्न के अंतर्गत इसे सूचीबद्ध या श्रेणीबद्ध किया गया है। तो ये रहा आज के एपिसोड का अंतिम सवाल। उम्मीद है कि इन प्रश्नों के माध्यम से जिन सूचना और तथ्यों को आप सभी तक पहुंचाया गया वो आपके परीक्षा में निसंदेह रूप से आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए प्रश्नों और सवालों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।